यहाँ पर जो यह पाइप दीख रही है उसको मेरेको स्वाट आउट करना है क्योंकि जो भी पानी नीचे जा रहा है वह डारेक्ट मेरेpauld ख्रोप जोए और बाइप पाइप और की आपे थार तो यह जो पाइप दिख रही है वह पाइप को कैसे करूंगा यह जो यह वाली पाइप है ऐसे कुछ करके जुबाड करके यहां पर साइड में कर दूंगा यहां से साइड में करूंगा क्योंकि यह पूरा जो है ब्लोक पूरा ब्लेक ब्लेक हो चुका है पानी गिर गिर के ज जो गर का गैट है उसके आगे नेनो है वो थोड़ा प्रोब्लेम वाला पाथ है वैसे जब एसी इंस्टोलेशन करने आया तब मेरे को जो पानी की पाइप बाहर निकले कि वो मेरे को याद रहा ही नहीं वो टाइम पे कुछ याद आया हो था तो वो टाइम पे जुगार कर द दो बट इतनी कर्मी में और जो मेरा स्पेस उपर का फ्लॉर है तो इतनी ज्यादा गर्मी होती है इतनी ज्यादा कर्मी होती है मतलब उपर जो 45 टेंपरेचर हो यह तो नीचे भी उतना ही रहता था तो उसके रीजन से कश्टमर को कुछ प्रोब्लेम ना हो वे के हिसाब से मेरे को खर्चा करना पड़ा है एस ही गा फाइनली एर देखो मेरा जो लाइसंस है उसमें फटाफट एडरस चेंज हो जाए तो अच्छा है क्योंकि ना मेरा कुछ डोकुमेंट का काम भी अटक चुगा है जो एडरस नहीं है प्रोफर इसलिए ऐसा नहीं कि लाइसंस में मेर दो डोकुमेंट और भी है उसमें भी मेरे को एडरस चेंज करवाने है अगी हो जाएगा बढ़िया है चलो फाइनल अभी लाइसंस का एडरस चेंज करने की प्रोसर्स दे दिया है और जो खीस हो थी वो भी पेक कर दिया है उसी में बोला है एक विक केंदर आ जाएगा तो थोड़ा टाइम इसलिए लगा कि आगे भी एक दो लोगों के अडरस ना वो चेंज कराने से तो प्रोसर में थोड़ा टाइम लग रहा था पता नहीं सरवाट थोड़ा डाउन चल रहा था भी मेरे को ना मेरा पांकाड जो है वो पूरा खराब हो चुगा है वो मेरे को COP 12 साल पहले का पांकाड गिस गिस के ऊपर का जो प्लास्तिक ना जो कोड ना हो सब आता है पूरा चला गया है तो फिलाल अवी जो मेरी IT रिटन का मैलब काम प्रता था उनकी ओफिस पे आया था उनकी ओफिस जगे है तो अभी मेरे नंबर भी नेएज निकलना पड़ेगा दूसरी जो नई ओपिस आप चाहिए तो जो पांप काम था वह रह जाएगा तो जो जो प्राइ करता हूं नंब इतना सारा मेने नेरों में बढ़ दिया है और यह सब फैकना है बस जगा होनी चाहिए जो मतलब डैस्ट बीन होता है बड़ा मुंसिपल टीक है वो परा ही रहता है बड़ा इसका फैंकने का करना पड़ेगा भी आच और गाड़ी कंडिशन थोड़ी ना मेरको आगे से क्लीन करने पड़ेगे वह बहुत रंदी है कोई नहीं तब फाइनली बहुत दिनों के बाद गाड़ी हाथ में लिए और मेरको यह साथ अगर सेल ही नहीं लगेगा क्योंकि बैटरी इसकी ना भी खातम होने वाली है वैसे दो साल हो चुके है बट फाइनली चालू हो गई और सब फिलहाना पड़ेगा तो यह आ गया सामने लिए अपने फ्यूल कर देते हैं बाई इसने पैट्रोल पम पे न दाव कर दिया घाड़ीने पैट्रोल हो गया उसके बाद चालू ही नहीं हुई उसके बाद पाँच मिनीट तो मैंने बैटरी के पूरे झेड़े जो पूरे हिला दिया उसके बाद ये चालू हुई अभी इसको लेके निकलना धोक्य से कम नह अभी दुखा दे रही है वाई कोई नहीं बैटरी का जुगाड करना पड़ेगा और कोई नहीं क्या प्रोब्लेम है क्योंकि अभी दो साल हो चुके और घर से निकलते मैंने ऐसा बोला कि भाई गाड़ी ने अभी चालू हो गया बट पेट्रोल पम आखे ही रो दिया इसने क दो घना अभी मेर को जाना था टीमाट और यथा फोड़ा डर लगना चालू हूआ है और अच्छा हुआ कि वह पैट्रोल पंपे ना गाडों की लाइन ने नहीं थी ब्हुत सारी ठी है नहीं तो फोड़ा सा फासे म Swiss chemel लगने जहां चलू दा ता वहां पर फाइनली दो भाद मेरे को लेना था वो भी मैंने ले लिया गवेशे देखहो मेरे को एससे खक रे लेने थे दो मेरे екलं लिए एक पैकेड मैं एलोकल अब कंप अन्य को लेनिका एक कर्स्टमर को के लिए और पर देखना अहीं एक गाड़ी चालो होगी के नहीं होगी बस यह न्यूटल है ट्राइ कर लेते हैं फाइनली गाड़ी चालू हो गई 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 मेरको यही डर था कि पैट्रोल पंपे गाड़ी बंद हो गई और दीमार्ड मेरको देख से पहले पैट्रोल पंपे पैट्रोल करवाना था उसके तो यहां आने के लिए कम से कम दस किलो मेटर गाड़ी चली तो थोड़ी बैटरी चार्ज हुई होगी इससाब से में वह कैल्कुलेशन करके अभी आया तो डीमाड में अपनी आराम से गाड़ी चालू हो गई इतना टेंशन था फटा फट करके कोई निए चलो अभी फाइनल से वह अभी फील होना चलो हो गया है जिए पूरा मलब यहां से यहां तक ता और कम सगम तीन महिने के बाद साइद यह बीजो दीख रहा है वो भी पूरा मलब फील हो जाएगा तो अभी कंडिसन अच्छी है बगवान जी अभी यह छोटा सा मंदीर है छोटा सा मंदीर यह पूरा मतलब बगवान जी उपर भी है मंदिर के उपर बट अभी एक दो दीन के बाद बड़ा आने वाला है मतलब बगवान का बड़ा घर आने वाला है वो दिखाऊंगा नेक्स व्लोग में साध आज ही आ जाए तो फाइनली अभी हमारे गर के अंदर बगवान जी का नया बहुत ही दिख सब्सक्राइब करना है कि अर्मों तो बहुत ही यहां पर स्पेस भी रहेगा और यहाँ पे अपने बैठ के मलब यह जो चैर है उसको पूरा खिसका देखे यहाँ पे पूजा करने के लिए बैठ सकते हैं तो अच्छा यहाँ पे जगह है और पूजा करने के लिए जो सामान होता है वो सब यहाँ पे यह वाले ड्रोवन में रहेगा तो स्पेस भी बहु जो मेरा सेकेंडरी मतलब मेरा नहीं मेरे बाई का जो मैन बिदनेशर सोलर पैनल का तो वहां पर उसकी साइड पर आया हूँ एक्चली में किया है कि बहुत ज्यादा लोड है तो नाइट में भी थोड़ा काम चल रहा है अभी मैंने सुझा चलो भी जाता हूँ और हैल्प करा